अरे वीडियो में पर्फ्यूम के खुसबू थोड़ी आती है तो आ गए आप कैसे हो दोस्तों मैं अपनी टेक्निकल दोस्ट फैमिली के प्यारे बढ़ते यूट्यूबर चोटे यूट्यूबर नहीं होगा क्योंकि भाई या सब्सक्राइबर से कोई छोटा बड़ा नहीं होता क्योंकि मेहनत तो सभी बराबर करते हैं तो मैं अपनी टेक्निकल दोस्ट फैमिली के प्यारे बढ़ते यूट्यूबर के लिए सवालों के जवाब में लाया हूं कि भाई मैं कौन सा कैमरा यूज करता हूं कौन सा माईक यूज करता हूं कौन सा एडिटिंग सॉफ्ट्यूर यूज करता हूं और किस परकार में बॉलिवूड के सौंग का मज़ा ले पाता हूँ बिना किसी स्ट्राइक के तो भाई मुलाकात को बात में बदलते हुए सुरू से सुरू करता हूँ कैमरे के लिए मैं सैमसंग का A5 2016 मॉडल ही प्रियोग कर रहा हूँ आज तक की वीडियो के लिए इवन इस वीडियो को भी मैं इसी फॉन से बना रहा हूँ हो सकता है एक दो गिन बात मेरी वीडियो सैमसंग Note 8 से बननी सुरू हो जाई क्योंकि आज यकल में साथ में फॉन में वहीन लेने वाला हूँ लेकिन आज की वीडियो भी Samsung A5 2016 मॉडल से ही बन रही है अब तक जितनी भी वीडियो है आपके technical दोस्ट चैनल पर जितनी भी वीडियो है सभी इसी phone के camera से बनी है तो कहने का भी प्राहिए है कि आपको पैसे करने की जुरूत नहीं है कि हाँ भई मैं DSLR ले लू 70-80-1000 रुपे का नहीं यार आपके phone में 13MP के आसपास का कोई camera हो तो उससे ही आप काम चला लो पैसे मत खर्च करो Limited साधन से भी आप काम कर सकते हो और पैसे हैं तो भई या लुटा लो आपकी मर्जी है माइक माइक के लिए मैं बोया M1 का माइक प्रियोग कर रहा हूँ 2000 रुपे के आसपास आपको Flipkart या Amazon जहां से भी मिलता आप वहां से ले लेना मेरा माइक मेरे मूग के उपर लगा होता है आप उसे कॉलन में भी लगा सकते हो और ये DSLR और phone दोनों को support करता है दोनों में लगा सकते हो खास बात ये है कि सस्ता है और बढ़िया audio qualities में आती है और problem ये है कि यदि आप चुप हो जाओगे मतलब अब आप बोलोगे नहीं तो ऐसी स्थिति में आपको जो भार की noise है आप scooter, tractor या गाय भैसो की आवाज सब कुछ आपको आपकी वीडियो मिल जाएगी यदि आप चुप हो जाते हो और लगातार यदि आप बोलते रहते हो तो भार के वाज ये नहीं लेता है या बहुत ही कम लेता है सलह ये कि आप इसको अपने मूँ के जितने पास रखोगे मतलब यहां कॉलर के पास रखोगे तो जादा बड़ी है मैं दूर इसलिए रखता हूँ ताकि मैं डांस वांस कर सकूँ इसलिए मैं इसको लटका के रखता हूँ थोड़े उपर और बाकी एक और चीज़ हो सकती है देख लो आपको कितना इंवेस्ट करना है मैं तो बोया M1 माइक प्रियोग करता हूँ और मुझे बहुत बढ़िया लगा है DSLR को भी सपोर्ट कर रहा है और यह फॉन को भी सपोर्ट कर रहा है और मैं अपना कोई affiliation link नहीं दे रहा दिस्क्रिप्शन में नहीं तो आपको लगेगा ओय है बेटे पैसे कमाएगा तु नहीं भाई मैं आपको एक नॉर्मल सा लिंक दे रहा हूँ और आप जहां से चाहें वहां से खरीद लेना मेरे लिंक से मत खरीद ना कभी यह कहोगी पैसे के लिंक दे दिया कहीं से भी खरीद लेना मैंने नॉर्मल लिंक दिया affiliation link नहीं दिया तो इसे आप चाहो तो प्रियोग कर सकते हो editing software भाई मानो या मत मानो by god मैं editing के लिए android का cyber link power director ही use कर रहा हूँ मैं font से ही editing कर रहा हूँ आपको लगता होगा नई है फॉन से editing नहीं है मेरी जितनी भी video है जो आपको video ऐसे लगते न भाई इसमें सबसे तकडी editing की गई है और ये font से नहीं हो सकती कसम से हर वीडियो हर कोई वीडियो cyber link से ही edit की गई है उसी android की app से edit की गई है editing इसी से कररहा हूं। आज की वीडियो जो भी आपको वीडियो लगतर हैं सब मैं इसी से एडिट कर रहा हूं. बागे आप pens से ही करना चाते हैं काईन मास्टर भी खरीज सकते हैं और बताऊ मैं laptop क्यों नहीं लेता यूग वगेरा क्यों रेता भीजिएकों आपके प्यार की वज़े से लक्षमी जी भी मुझ में महरबान है तो laptop तो मैं हाज लेलूं कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन laptop को मैं कहां लिये फिरूंगा मैं अपने phone से जहाँ चाहे वहाँ edit कर लेता हूं तो इसलिए मैं phone से ही edit करता हूं मैं नहीं dependent होना चाहता ऐसी चीज तक प्रियोग कर सकते हो कोई claim नहीं आता कोई strike नहीं आती और एक और सला है आपको कि आप पहले 20 second का प्रियोग कर लो और 10 second को end का कोई पार्ट ले लो एक साथ का 20 second का प्रियोग ना करो तो ज़्याद़ बढ़िया है 99.99% आपको कोई भी strike नहीं आएगी और 1% आपको strike आ दे तो ऐसी स्थिति में आपके चैनल की standing कोई फरक नहीं पड़ेगा हाँ उस वीडियो से आप पैसे नहीं कमा पाओगे sharing में चला जाएगा और आपकी technical दोस्ट चैनल की कई वीडियोज हैं बहुत सारी वीडियोज हैं जिन पर ऐसा sharing का claim आया हुआ हुआ है वो वीडियो डाली बनलब वो music लगाया जो 30 seconds से जादा का हो गया तो ऐसे में गाने वाले ने का वेटे या पैसे वेटे हमें दे दे मजे तूले और पैसे हमें दे तो मैंने का ठीका भाईया मजा पूराना चाहिए चाहिए पैसे ले लो और कई बार गाने डालने के बाद मुझे लगत क्योंकि भाईया मजे लेने और मैं स्वान को सामने स्टैंड पे लगा देता हूं और वीडियो बनाता रहता हूं और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपको यूट्यूब पर वीडियो बनाने के लिए ज़्यादा महंगा सेट अप लेने की कोई आवश्रक्ता नहीं है मैं भी इसलिए नहीं लिया मैं लेपटॉप भी ले सकता हूं कैमरा भी ले सकता हूं लेकि मैंने सिर्फ इसलिए नहीं लिया कि मैं देखना चाहता हूं कि लिमिटेट साधनों के साथ सीमित साधनों के साथ कितनी दूर तक जाया जा सकता है क्या जरूर है कि महंगा साधन लिए जाए तभी आदमी क्या मियाब हो जाए तो मैं यही देखना चाहता हूं कि Limited साधन के साथ मैं कितनी दूर जा सकता हूं और मैं आपको भी कहना चाहता हूं कि महंगा setup लेने क्या हो सकता नहीं अपने content पर ध्यान दे कुछ भी नया या कुछ भी नई तरह से करें कोई भी चीज आप नई तरह से बताए या नई चीजों को बताए तो आपको फायदा होगा अगर मैं एक example लूँ तो बस इतना सही है कि चाहे अच्छी होनी चाहिए चाहे वो कुल लड़के cup में ही क्यों नहीं हो और अगर चाहे खराब होगी तो सौने के cup में भी भी या बकवास लगेगी तो आपका content अच्छा होगा तो लिमेंटर साधन के साथ भी अच्छा लगेगा और अगर आपका content बखवास होगा तो भाई कितना भी बड़ा setup लेड़ना किसी को पसंद नहीं आएगा तो बस भाईया मेरा तो हो गया यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक के काले बटन को नीला कर देना वीडियो को शेयर कर देना दिल करे तो और अपनी प्यारी प्यारी बातों को comment में भाई मुझे जरू बताना गाली वाली मत देना भाई और मेरे नए महमान उसरे झाली मत देना वाली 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 झाल झाल